हेलो विद्यार्थियों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत हमारे YouTube channel MANOJ EDUCATION के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। आज के सेशन में हम बात करेंगे पीटीटी टू इयर्स का जो upward movement है उनका रिजल्ट जारी कर दिया गया है। बाकी अगर हम बात करें जो टू इयर्स वाले हैं उनका जो सेकंड लिस्ट है वो भी इनके एक साथ में वो जारी कर दी गई है, आप सभी को पता ही है। अब देखो इसमें जो कंप्लीट आपकी जानकारी है, upward movement में जो रिपोर्टिंग करने की जो डेट है वो 25 तारीख पहले बताई गई थी, अब इसमें बदलाव कर दिया गया है, यानी 25 आज ही हो चुकी है और आज इनकी जो इनका upward movement का रिजल्ट आया है। तो आप सभी जानते ही हैं इनकी जो तिथि है वो जो आगे बढ़ा दी है। अब इनकी जो नवीनतम जो इनकी तारीख है वो कौन सी अनाउंस की गई है वो हम बात करेंगे। साथ ही साथ upward movement से संबंधित अगर बात करें, कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिनको जो upward movement में कॉलेज है वो अला, जो अलाउड हो चुका है, लेकिन उनको जो अभी upward movement में जो कॉलेज अलाउड हुआ है वो मनपसंद कॉलेज नहीं है, तो क्या वो दोबारा upward movement करवा सकते हैं या नहीं करवा सकते हैं। ठीक है, इसमें अगर एक और बात हम बात करेंगे कि रिपोर्टिंग अगर आपने नहीं करते हैं तो सत्ताईस हज़ार रुपये की जो फीस है क्या वो आपको वापस रिफंड होगी या नहीं होगी, तो कंप्लीट हम आपको जानकारी देने वाले हैं। और जो अभी जो जिनकी सेकंड वेटिंग लिस्ट जिनको जो इंतज़ार कर रहे थे उनकी भी एक साथ में जारी कर दी गई है, तो उनके बारे में हम आपको कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। तो बिना किसी तरीके सेशन को करते हैं स्टार्ट। और सेशन को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जो भी मित्र अभी हमारे चैनल के ऊपर जिन्होंने पहली बार विजिट किया है वो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपका किसी भी प्रकार का कोई क्वेश्चन क्वेश्चन या क्वेरीज है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, और ये वीडियो को पूरा देखने के बाद में आप कमेंट करना ताकि आपके सभी प्रकार के सवालों का जवाब आप ही इसी वीडियो में जान सकते हैं। तो बिना किसी तरीके से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा गुरु गोविंद जनजाति विश्वविद्यालय बांसवाड़ा 24 अगस्त दो हज़ार तेईस को यह नोटिस इनका जारी हुआ है, लेकिन 25 को इन्होंने अपलोड किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि दो वर्षीय बीएड, दो वर्षीय बीएड परीक्षा 2023 के पाँच हज़ार रुपये ऑनलाइन जमा करवाकर रजिस्ट्रेशन करवा चुके द्वितीय मेरिट में शामिल, पूरी फीस यानी सत्ताईस हज़ार रुपये भरकर कॉलेज ज्वाइन कर चुके विद्यार्थी यानी upward movement में शामिल के लिए निम्न अनुसार कार्यक्रम निर्धारित किया गया है। इस लाइन का मतलब यह है कि एक तो इसमें दोनों का बताया गया है, यानी एक, एक तो जिन्होंने सत्ताईस हज़ार रुपये भर के उन, उसके बाद में उन्होंने upward movement करवाया है उसके बारे में बताया गया है, और एक जिन्होंने केवल पाँच हज़ार रुपये भरवाया था और कॉलेज में जो है जो उनकी कॉलेज फील की थी लेकिन उनको कॉलेज नहीं मिला, उन दोनों के बारे में इसमें बताया गया है, उनका जिक्र किया गया है कि दो वर्षीय बीएड में प्रथम सूची में सम्मिलित न हो सकने वाले विद्यार्थी जो केवल रजिस्ट्रेशन फीस भर चुके हैं और जिन्हें अभी तक कॉलेज अलाउट जो नहीं हुआ, यानी पाँच हज़ार रुपये जिन्होंने फीस भरी है। यहाँ पे देख सकते हैं कि दो वर्षीय बीएड में प्रथम सूची में, यानी जब आपकी पहली लिस्ट जो इनकी हुई थी तब उन्होंने जब आपने वह जो कॉलेज भरी थी और पाँच हज़ार रुपये की फीस भरी थी, लेकिन आपको उसमें कॉलेज नहीं मिला था, उसके बारे में यहाँ पर वो कुछ बताया गया। पूरी फीस भर चुके कॉलेज में प्रवेश लेने के बाद upward movement कर फीस भरी है। यहाँ पे देख सकते हैं कि दो वर्षीय बीएड में प्रथम सूची में, यानी जब आपकी पहली लिस्ट जो इनकी हुई थी तब उन्होंने जब आपने वह जो कॉलेज भरी थी और पाँच हज़ार रुपये की फीस भरी थी, लेकिन आपको उसमें कॉलेज नहीं मिला था, उसके बारे में यहाँ पर वो कुछ बताया गया। दूसरा देखिए कि upward movement दो वर्षीय बीएड में पूरी फीस भर चुके कॉलेज में प्रवेश लेने के बाद अपवर्ड मूवमेंट करवा चुके जिन्हें अपवर्ड उपरांत नया महाविद्यालय आवंटित हुआ है। अब यहाँ पर देख सकते हैं इसमें क्या क्या लिखा हुआ है। अब ये जो लाल कलर में जो लिखा हुआ लाइन रंग में यहाँ पर देखिए, अपवर्ड मूवमेंट में नवीन महाविद्यालय आवंटित होने पर आवंटित महाविद्यालय में उपस्थित निर्धारित तिथि तक करनी आवश्यक है। यदि कोई भी नवीन आवंटित महाविद्यालय में उपस्थित नहीं देगा तो ऐसे विद्यार्थियों का प्रवेश निरस्त कर दिया जाएगा और उन्हें पूरी फीस यानी सत्ताईस हज़ार रुपये वापस भी है वो नहीं लौटाई जाएगी। यानी अगर बात करें, इसमें सबसे बड़ी बात की गई है, सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें अगर बात करें दोनों के बारे में कहा गई है। अब देखो, जिन्होंने सबसे पहले रिपोर्टिंग करवाई थी, पाँच हज़ार रुपये दी थी काउंसलिंग के, और उसके बाद में उन्होंने केवल है वो कॉलेज फील करी थी, लेकिन जब इनकी फर्स्ट लिस्ट आई थी, कॉलेज मिला था, उस समय अगर बात करें, अगर उनको कॉलेज अलाउड नहीं हुआ था, उनके बारे में भी कहा गया है कि अगर अभी देखो, अभी उनका यानी कि जो सेकंड लिस्ट है वो जारी कर दी गई है, और जब जिसको भी, जिन नए स्टूडेंट को पहली बार जिनको कॉलेज अलाउड हुआ है सेकंड लिस्ट में, वो स्टूडेंट को निर्धारित तिथि यहाँ पर मैं आगे बताऊँगा, उस निर्धारित तिथि के दौरान आपको वो जो आपको एक बार कॉलेज मिला है वहाँ पर आपको रिपोर्टिंग करवानी है। और अगर आपने वो रिपोर्टिंग के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए तो आपको पता होना चाहिए, टोटल सोलह डॉक्यूमेंट चाहिए। अगर वो आप सोलह डॉक्यूमेंट नहीं लेकर के जाते हैं तो आपको सत्ताईस हज़ार रुपये की फीस नहीं मिलेगी और आपका एडमिशन भी रद्द हो जाएगा। अब वो सोलह डॉक्यूमेंट कौन कौन से आई बटन में यहाँ पर लिंक दी गई है और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दी गई है। आई बटन में जो देख रहे हैं इसके ऊपर क्लिक करके वो वीडियो एक बार आप जरूर देख लेना और वो सोलह डॉक्यूमेंट आज ही तैयार कर लेना, ठीक है। ये तो हो गया है अभी जिनको नया कॉलेज मिला है। अब हम बात करते हैं अपवर्ड मूवमेंट में, यानी अपवर्ड मूवमेंट में जिनको अभी हाल ही में नया कॉलेज आवंटित हुआ है पच्चीस तारीख यानी पच्चीस अगस्त को, आज को, आज ही उन, उनको जो अभी नया कॉलेज आवंटित हुआ है वहाँ पर उनको रिपोर्टिंग करने के लिए यही सोलह डॉक्यूमेंट आपको लेकर के जाना है, ठीक है। यही सोलह डॉक्यूमेंट आपको लेकर के जाना है और वहाँ पर आपको करवानी है रिपोर्टिंग। आज ही सुबह मैंने एक वीडियो अपलोड किया तो उसमें मैंने ये जो गलती से बता दिया था, जल्दबाजी में मैंने बता दिया था कि आप अपवर्ड मूवमेंट वो कितनी बार करवा सकते हैं, कितनी बार नहीं करवा सकते हैं, तो वो मैंने बता रखा, वो भी एक बार आप वीडियो देख लेना। बाकी अगर बात करें, अगर यहाँ पर आप रिपोर्टिंग नहीं करवाते हैं अपवर्ड मूवमेंट वाला, तो आपकी सत्ताईस हज़ार रुपये की फीस वापस नहीं लौटाई जाएगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगला यहाँ पर एक कौन से स्टेप में क्या लिखा हुआ कि ऐसे सभी विद्यार्थियों के निर्धारित फीस भरकर कॉलेज ज्वाइन यानी अपवर्ड मूवमेंट में ऐसे सभी विद्यार्थियों के निर्धारित फीस भरकर कॉलेज ज्वाइन या अपवर्ड बाद नए आवंटित महाविद्यालय में कॉलेज ज्वाइन जो लागू हो करने हेतु द्वितीय सूची में शामिल सभी पात्र अभ्यर्थियों के निर्धारित फीस भर, भरने और महाविद्यालय में रिपोर्ट हेतु निम्न अनुसार कार्यक्रम घोषित किया गया है। यहाँ पर यह जो बताया गया है वो केवल सेकंड जो यानी दो वर्ष वाले जो है उनके लिए बताया गया है पीटीटी के स्टूडेंट। यह विशेष टाइम फ्रेम केवल दो वर्षीय बीएड हेतु जारी सेकंड मेरिट और अपवर्ड मूवमेंट लिस्ट हेतु जारी की गई है। चार वर्षीय इंटीग्रेटेड बीए बीएससी बीएड हेतु अधिसूचना पंद्रह के अनुसार ही कार्यक्रम पूर्ववत, यानी कि अगर बात करें यह जो अभी शेड्यूल आपको मैं बता दूँगा यह केवल दो साल वालों के लिए है, जबकि चार साल वालों के लिए पहले से वो आपको जारी कर दिया, वो वहाँ पर आप उसकी आपकी वेबसाइट पे जाकर के देख लेना। अब हम बात करते हैं इसके ऊपर कंप्लीट जानकारी।
सबसे पहले देखिए इनकी आपकी जो डेट है वो बढ़ी है या नहीं बढ़ी, इसके बारे में देखते तो इनकी डेट है वो बढ़ा दी। यहाँ पर देखिए, कॉलेज आवंटित सूची में नाम होने पर कॉलेज आवंटन पत्र हेतु आवश्यक डॉक्यूमेंट अपलोड करना, निर्धारित शुल्क बाईस हज़ार अक्षर बाईस हज़ार रुपये ई मित्र के माध्यम से जमा करवा कर आवंटित महाविद्यालय का वहाँ पर आपको जो अलॉटमेंट जो लेटर है वो वहाँ पर आपको प्राप्त करना है। अब देखो, ये ये जो दिया गया पहला जो ये किसके लिए है, ये अगर बात करें जिन्होंने पहले पाँच हज़ार रुपये की फ़ीस जमा करवाई थी और उन्होंने कॉलेज जो चॉइस है वो भी फील किया था, लेकिन उनको फर्स्ट लिस्ट में वो कॉलेज आवंटित नहीं हुआ था। अब ये उनके लिए उनको क्योंकि सेकंड लिस्ट जारी कर दी गई साथ में, तो यहाँ पर सेकंड लिस्ट में अगर बात करें तो बाईस हज़ार जिनको पाँच हज़ार रुपये भरी थी, बाईस हज़ार नहीं भरी थी, अब उनको बाईस हज़ार रुपये फीस भरने की जो लास्ट डेट यहाँ पर बताई गई है वो बताई गई है कितनी, तीस अगस्त से लेकर है जो तीस आठ दो हज़ार तेईस बुधवार रात्रि बारह बजे तक, यानी कि बारह बजे तक तीस तारीख तक तीस अगस्त तक आप इसमें जो बाईस हज़ार रुपये की फ़ीस भर सकते हैं ई मित्र के माध्यम से। और ये कौन कौन भर सकता है आपको पता होना चाहिए, जो जिन्होंने फर्स्ट लिस्ट में यानी कि जिन्होंने काउंसलिंग करवाई थी पाँच हज़ार रुपये दिए थे और उसके बाद में अगर बात करें उन्होंने कॉलेज भी फील किया था, लेकिन फर्स्ट लिस्ट में उनको कॉलेज आवंटित नहीं हुआ था, तो अब उनको कॉलेज आवंटित हो चुका है। जिन भी स्टूडेंट को हुआ है उनको बाईस हज़ार रुपये जो फीस भरने की लास्ट जो तिथि है वो कितनी है दोस्तों, तीस अगस्त तक आप करवा सकते हैं। और जो आपने मैंने डॉक्यूमेंट भी बता रखा है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, उसके ऊपर क्लिक करके आप वीडियो को देख लेना एक बार। नेक्स्ट हम बात करते हैं अपवर्ड मूवमेंट की जो डेट है यानी रिपोर्टिंग करने की, क्योंकि अभी देखो अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट आया है, तो अपवर्ड मूवमेंट में अगर बात करें तो जिन भी स्टूडेंट को नया कॉलेज है जो आवंटित हुआ, न्यू कॉलेज जिनको आवंटित हो चुका, अलॉटमेंट हो चुका है, उनको है वो इकतीस अगस्त तक गुरुवार तक उनको है वो रिपोर्टिंग करनी है। इसके आगे इसकी डेट है वो नहीं बढ़ाई जा सकती है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। अभी कोई ज़रूरी नहीं है कि इसकी डेट आगे बढ़ाएगी या नहीं बढ़ाएँगी, तो लेकिन आपको रिपोर्टिंग करनी अनिवार्य है। और वही सोलह डॉक्यूमेंट लेकर के जाना, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी। इसके अलावा अगर बात करें, ये देखो अब यहाँ पर अगर बात करें इसके लिए, यानी अभी जो बाईस हज़ार रुपये की फीस भरेगा, इसके लिए अगर बात करें तो ये फिर इसका यानी कि ये रिपोर्टिंग करवा देगा, इसके बाद में ये अपवर्ड मूवमेंट करवा सकते हैं, आपको ध्यान में रखना है, लेकिन ये वाले नहीं। अब हम बात करते हैं कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके काफ़ी सारे जो सवाल है अपवर्ड मूवमेंट को लेकर के। अब देखो एक बच्चे का जो अभी कमेंट, एक नहीं ऐसे बहुत सारे बच्चों के कमेंट आए हैं कि सर हमने एक बार अपवर्ड मूवमेंट करवा दिया है, क्या हम दोबारा अपवर्ड मूवमेंट करवा सकते हैं या नहीं करवा सकते हैं। इसको लेकर के अगर बात करूं तो एक बार जब आपने अपवर्ड मूवमेंट करवा दिया है, ठीक है, यानी आपने एक बार, यानी कि अगर बात करें आपने पाँच हज़ार रुपये की फ़ीस भरी थी, स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। सबसे पहले आपने पाँच हज़ार रुपये की फ़ीस भरी थी, उसके बाद में आपने कॉलेज फील किया था, उसके बाद में आपको आपने की जो कॉलेज आवंट आपको है वो आवंटित हो चुके हैं, अलॉटमेंट हो चुका है। उसके बाद में आपने भरी थी बाईस हज़ार रुपये की फ़ीस। बाईस हज़ार रुपये की फ़ीस भरने के बाद में अगर बात करें आपको यहाँ पर कॉलेज आवंटित हो चुका है, अब वहाँ पर आपने रिपोर्टिंग वगैरह करा दी, उसके बाद में आपने करवाया था अपवर्ड मूवमेंट, ठीक है, एक बार आपने अपवर्ड मूवमेंट करवा दिया है और अभी आज आपको है वो कॉलेज आवंटित हो चुकी है, अलॉटमेंट जो आपका हो चुका है। अब आप आगे वो अपवर्ड मूवमेंट नहीं करवा सकते, आपको एक बार अपवर्ड मूवमेंट का मौका दे दिया गया है, अब आप दोबारा वो नहीं करवा सकते, आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। एक बात हुई है। अब कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो मतलब कि यह कह सकता हूँ कि जिनको पहले एक बार कॉलेज आवंटित हो चुका है और उन्होंने अपवर्ड मूवमेंट करवाया था और उसको कोई दूसरा कॉलेज आवंटित हो चुका है, लेकिन अब यह जो स्टूडेंट है वो इस कॉलेज में नहीं जाना चाहता है, क्या वो इस कॉलेज में तो, यानी जो आपको उनको पहले कॉलेज मिला था उसमें जा सकता है या नहीं जा सकता है? तो मैं यहाँ पर यह कहूँगा कि उसमें वो नहीं जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो उनको पहले कॉलेज आवंटित हुआ था, हुआ जो यहाँ पर उनको पहले कॉलेज आवंटित हुआ था, वहाँ पर अगर बात करें तो इनका एडमिशन है वो इनको सौंप दिया गया है। यहाँ पर इनका जो एडमिशन था वो उनका कन्फर्म पहले तो हुआ था, लेकिन उसके बाद में यहाँ पर इनको कॉलेज आवंटित होने के तहत यहाँ का जो एडमिशन था वो कैंसिल हो गया और यहाँ पर चला गया। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, वही थोड़ा डॉक्यूमेंट लेकर के जाना है, यहाँ पर रिपोर्टिंग करवानी है, फिर यहाँ पर आपका एडमिशन कन्फर्म होगा। एडमिशन कन्फर्म होने के बाद में आप पुनः दोबारा है वो अपवर्ड मूवमेंट नहीं करवा सकते हैं, क्योंकि अब तो सेकंड लिस्ट भी आ चुकी है। अब सेकंड लिस्ट वालों को मौका दिया जाएगा, न कि प्रथम लिस्ट वालों को। ठीक है, ये आपका क्वेश्चन थे। बाकी अपवर्ड मूवमेंट की जो डेट है वो आप इकतीस मैंने अपवर्ड मूवमेंट में अगर बात करें जो कॉलेज आवंटित हुआ वहाँ पर आप रिपोर्टिंग आपको करवानी जरूरी है। अगर रिपोर्टिंग आप नहीं करवाते हैं तो आपको सत्ताईस हज़ार रुपये की फीस भी है वो रिफंड नहीं करवाई जाएगी और आपका एडमिशन भी है वो रद्द कर दिया जाएगा। ये इन्होंने साफ साफ लिखा हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अपवर्ड में नवीनतम महाविद्यालय आवंटित होने पर आवंटित महाविद्यालय में उपस्थित निर्धारित तिथि तक करनी आवश्यक है। यदि कोई विद्यार्थी नवीनतम आवंटित महाविद्यालय में उपस्थिति नहीं देता है, यानी कि वो रिपोर्टिंग नहीं करता है, तो ऐसे विद्यार्थियों का प्रवेश स्वतः निरस्त कर दिया जाएगा और उन्हें पूरी जमा फीस सत्ताईस हज़ार रुपये वापस नहीं लौटाई जाएगी। साफ साफ इन्होंने लिखा है रेड अक्षर में। तो ये आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट कर देना। अगर किसी भी प्रकार का कोई क्वेश्चन क्वेरी है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। बाकी बीएड के स्टूडेंट को उनतीस हज़ार रुपये प्रति वर्ष स्कॉलरशिप मिलेगी, जिसका वीडियो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, वो एक बार आप वीडियो जरूर देख लेना। चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहते हैं। Thank you.